नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूं आप सभी को Techie Raj YouTube Channel पर। आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप गूगल playstore का जो एक एरर होता है download pending, इसे आप कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो दोस्तों जानने के लिए इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें और एक लाइक अभी के अभी इस वीडियो को दे दीजिएगा। तो दोस्तों चलिए बिना देर किए शुरू करते हैं। तो दोस्तों ये प्रॉब्लम जो है हमारे फ़ोन पे, हमारे playstore पे इसलिए आता है कि जब ओवरलोड हो जाता है हमारा सर्च वगैरह और भी डाटा वगैरह, तो वो केस में जो है ये प्रॉब्लम हमारे मोबाइल में आती है। तो वो केस में आपको क्या करना है, आपको अपना फ़ोन में सेटिंग में आपको जाना है। उसके बाद में आपको एकदम स्क्रॉल डाउन करना है और यहाँ पे आपको ढूंढना है कि आपका एप्लीकेशन मैनेजर ऑप्शन कहाँ पे है, ठीक है। ज़्यादातर मोबाइल में आपको एप्लीकेशन मैनेजर नाम से मिलेगा, कोई कोई मोबाइल में आपको मिलेगा ऐप मैनेजमेंट या फिर, आ, इंस्टॉल्ड ऐप, इस नाम से आपको मिल सकता है, ठीक है। जैसे कि मेरे मोबाइल में ऐप मैनेजमेंट है तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। उसके बाद में आपको यहाँ पे ढूंढना होगा गूगल playstore, ठीक है। तो यहाँ पे जैसे कि मैंने यहाँ पे मुझे मिल गया है गूगल playstore, तो आपको यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद में आपको यहाँ पे स्टोरेज यूसेज पे जाना है और आप जैसे कि देख सकते हैं यहाँ पे कैची जो है इसे आपको क्लियर करना है, ठीक है। यहाँ पे क्लियर कैची का ऑप्शन दिखाई दे रहा है, आपको सिंपली यहाँ पे क्लिक कर लेना है, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ पे आपको क्लियर डाटा पे क्लिक कर लेना, ठीक है। This system data will permanently remove all this apps data including all file settings account database, ठीक है। आपने गूगल playstore के अंदर में जितना भी आपने सर्च किया और जितना भी आपने सेटिंग्स है वो सारा कुछ जो है यहाँ पे क्लियर्ड हो जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये जो है वो आपको क्लियर कर देना है, ठीक है। तो ये क्लियर करने के बाद में आपको जाना है गूगल playstore में और कोई सा भी एक एप्लीकेशन ले लेना है और उसे इंस्टॉल करके चेक कर लेना है। तो यहाँ पे हम चेक कर लेते हैं कि इंस्टॉल्ड होता है कि नहीं। तो आप देख सकते हो यहाँ पे डाउनलोड होना शुरू हो चुका है। तो दोस्तों इस प्रकार से आप आसानी के साथ अपना download pending एरर को सॉल्व कर सकते हैं। Thank you for watching.